मेरे जिगरी दोस्तों, नमस्कार। एफईआईएस के आज 13 जनवरी 2021 के डेली ऑडियो लेक्चर में मैं डॉक्टर विजय अग्रवाल आप सभी का हार्दिक रूप से स्वागत करता हूँ। फ्रेंड्स, आज के मुख्य विषय के रूप में मैं आप सबसे राजनीति एवं न्यायपालिका इस विषय पर कुछ बातें करूँगा। लेकिन दूसरे घटनाओं के रूप में बस एक घटना आज मेरे सामने है, जिसकी चर्चा मैं बहुत ही सांकेतिक तौर पर आप सबके सामने करने जा रहा हूँ, और वह है हमारे प्रधानमंत्री जी का देश के प्रति यह आह्वान कि जो हमारे युवा हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में राजनीति में आएँ, और अपनी बात कहते समय उन्होंने बाकायदे वंशवाद का विरोध करने की भी बात कही। कल आप सब जानते हैं कि विवेकानंद जी का जन्मदिन था, जिसे हमारा देश युवा दिवस के रूप में मनाता है, और इसी संदर्भ में प्रधानमंत्री जी अपनी बात रख रहे थे। यहाँ देखिए दो पॉइंट हैं या दो टॉपिक हैं सिविल सर्विस एग्जामिनेशन की दृष्टि से। पहला है कि युवा राजनीति में आए। बहुत समय से ये बात कही जा रही है कि युवा राजनीति में आए, क्योंकि युवाओं में एक अलग किस्म की ऊर्जा होती है, उनकी सोच समझ अलग होती है, उनमें दूरदृष्टि थोड़ी ज़्यादा होती है, बहुत आगे कि वो देख पाते हैं। समय जो बदल रहा है उनके साथ, बदलते हुए समय के साथ उनका तालमेल अपेक्षाकृत ज़्यादा अच्छे तरीके से बैठता है। तो इसलिए ये उम्मीद की जाती है और सभी देशों में ये बात कही जाती है कि ज़्यादा से ज़्यादा युवा राजनीति में आए। और देखिए वो अभी राजनीति में आएँगे तो स्वाभाविक तौर पर यही धीरे धीरे मैच्योर होंगे, प्रौढ़ होंगे, और फिर जब इनकी उम्र थोड़ी सी अधिक होगी, जब ये राजनीति को पूरी तरह से संभालने लगेंगे, तब उस समय की जो राजनीति होगी अपेक्षाकृत बेहतर राजनीति होगी। देखिए युवा राजनीति में आए कहने का मतलब ये नहीं कि वो सत्ताओं पर काबिज हो जाए, मतलब यह है कि वो सक्रिय रूप से भाग लें। और जब सक्रिय रूप से भाग लेने की बात आती है तो एक लोकतांत्रिक प्रक्रिया में वो कैसे भाग लेंगे? वो बाकायदे मतदान करें, साथ ही साथ जो सामाजिक कार्य हैं उनसे जुड़ें, और फिर वो राजनीति में भी आने की सोचें। पंचायत के स्तर से शुरू करें। सुभाष चंद्र बोस जी वगैरह ने तो नगर पालिका के स्तर पर ही शुरुआत की थी। पंचायत स्तर पर शुरू करें, फिर अपने शहर में, शहर के लोकल जो बॉडीज होती हैं वहां आए, और वहां से फिर राज्य स्तर, और राज्य स्तर से राष्ट्रीय स्तर। फ्रेंड्स, यहाँ पर जो सबसे महत्वपूर्ण बात मैं कहना चाह रहा हूं, सिविल सर्विस के मेंस में एक साल ये प्रश्न पूछा गया था कि युवा राजनीति में क्यों नहीं आना चाहते, और यदि आप चाहते हैं कि युवा राजनीति में आए तो आप उन्हें कैसे परसू करेंगे। कुछ इसी तरह का प्रश्न था। उन्हें आप कैसे इस बात के लिए बाध्य करेंगे, बाध्य नहीं कहना चाहिए, आप ये कह लीजिए कि प्रोत्साहित करेंगे, प्रोत्साहित शब्द ज्यादा अच्छा होगा, कि वे राजनीति में आए। ये प्रश्न पूछा गया था।
इस संदर्भ में आपको इस पर विचार करना है। दूसरा ही है वंशवाद। वंशवाद पर भी कुछ साल पहले मेंस में ही क्वेश्चन पूछा गया था। देखिए, जो राजनीति है, अगर राजनीति में वंशवाद आ जाएगा तो सीधी सी बात है कि लोकतांत्रिक प्रक्रिया खत्म हो जाएगी। वंशवाद और लोकतंत्र इन दोनों का आपस में बिल्कुल विरोध है। जो राजतंत्र है वो बेसिकली क्या है? वंशवाद है, है ना। एक राजा है, फिर उसका पुत्र राजा बनेगा, फिर उसका पुत्र राजा बनेगा। यह वंशवाद है, यह लोकतंत्र नहीं है। जन्म से ही राजा निर्वाचित हो गया है। लोकतंत्र क्या है? लोकतंत्र राजा का निर्वाचन करता है, चाहे उसे आप प्रधानमंत्री कह लें या राष्ट्रपति कह लें, जो भी कह लें। तो इन दोनों में आपस में विरोध है। भारतीय राजनीति की अब स्थिति धीरे धीरे ये होती जा रही है कि उसमें जो आंतरिक लोकतंत्र है वो खत्म होता चला जा रहा है। वह भी कहीं ना कहीं राजनीतिक दलों के स्तर पर वंशवादी दिखाई दे रहा है। आप चाहे क्षेत्रीय पार्टियों को देख लीजिए, पॉलिटिकल पार्टी को, या राष्ट्रीय पार्टियों को देख लीजिए। राष्ट्रीय पार्टियों में तो चलिए फिर भी कुछ पार्टियाँ ऐसी हैं जो वंशवाद के आधार पर नहीं चल रही हैं, लेकिन कुछ पार्टियाँ हैं जो पूरी तरह से वंशवाद पर ही चल रही हैं। इस पर भी आपको विचार करना होगा। ये जो दोनों टॉपिक हैं आपको बहुत सरल से सुनने में लग रहे होंगे, लेकिन ये इतने सरल हैं नहीं। और यही सिविल सर्विस एग्जामिनेशन की एक चुनौती होती है कि लगता तो है कि ये बहुत सरल है, इसीलिए हम उस पर तैयारी भी उतने अच्छे से नहीं करते और वहीं फंस जाते हैं। क्वेश्चन पूछा जाता है, लिख करके भी आते हैं, लेकिन वह लिख कर नहीं आ पाते जो लिखा जाना चाहिए। ऐसा क्यों? क्योंकि हमने उस पर कभी गंभीरतापूर्वक विचार ही नहीं किया। और विचार क्यों नहीं किया गंभीरतापूर्वक? क्योंकि हमने उस टॉपिक को कभी गंभीरतापूर्वक लिया ही नहीं, और यही हम गच्चा खा जाते हैं। तो दोस्तों, इस एक टॉपिक था उसके बारे में बस इतने ही। अब मैं मुख्य विषय के बारे में आप सबसे चर्चा करने जा रहा हूँ, और इनफैक्ट इस मेरे मुख्य विषय का जो केंद्र है वह अभी किसान आंदोलन के संदर्भ में जो सुप्रीम कोर्ट का जो कदम है फ्रेंड्स, उसको लेकर है। आइए हम केवल ये समझने की कोशिश करते हैं इस मुख्य विषय के तहत कि ये जो मामला है ये किस तरीके से आपसे सिविल सर्विस एग्जामिनेशन की दृष्टि से प्रिपरेशन करने की मांग कर रहा है। आप देख रहे हैं कि ये जो प्रॉब्लम है ये लगातार विस्तृत होती चली जा रही है, फैलती चली जा रही है। अब आपको देखना यह है कि इसमें से प्रिपरेशन के लिए कौन-कौन से टॉपिक इमर्ज हो रहे हैं, या यूँ कह लीजिए कि ये घटना तो एक है, इस घटना के कौन-कौन से कोण अब बन रहे हैं, आपको ये देखना है। तो आप सबसे पहले अपने सिलेबस को याद करने की कोशिश कीजिए, या आप यूँ कह लीजिए कि मैं आपसे एक प्रैक्टिकल करा रहा हूँ इस मुख्य विषय के नाम पर।
तो जब आप अपना सिलेबस उठाते हैं, और सिलेबस में किसी एक पेपर का सिलेबस नहीं कह रहा हूँ कि आप सेकेंड पेपर का उठा लीजिए, थर्ड पेपर का नहीं, टोटल सिलेबस आपको उठाना होगा। सिविल सर्विस की जो तैयारी होती है उसका एक बहुत बड़ा चैलेंज यही होता है कि आपको चीज़ों को एक संपूर्ण संदर्भ में देखना होता है। अगर आप काट काट करके देखेंगे तो मुश्किल हो जाएगी, इसलिए आप संपूर्ण सिलेबस को आप अपने दिमाग में लेकर के आइए। तो आपके सिलेबस के तहत अगर हम सेकेंड पेपर को ले लें तो उसमें पॉलिटी है और साथ ही साथ कॉन्स्टिट्यूशन भी है। याद रखिए दोनों अलग अलग है, पॉलिटी एंड कॉन्स्टिट्यूशन। इसके बारे में मैं कई बार बात कर चुका हूँ कि ये क्या है, ये आपके सिलेबस में है। और जब हम पॉलिटी की पॉलिटी की बात करते हैं, जब हम कॉन्स्टिट्यूशन की बात करते हैं, तो कॉन्स्टिट्यूशन में तो सीधे सीधे न्यायपालिका भी आ जाती है, यानी कि जुडिशरी भी है। अब देखिए इस घटनाक्रम में आप जोड़ते चले जाइएगा, जुडिशरी भी है, और जुडिशरी को तो अलग से भी आप पढ़ते हैं क्योंकि जो न्यायिक सक्रियता है, आप देखिए कि हर साल या एक आध साल के गैप में जो जुडिशियल एक्टिविज्म है, जो न्यायिक सक्रियता है, उस पर कोई ना कोई प्रश्न प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष रूप से पूछ ही लिया जाता है। तो न्यायपालिका भी है, तो ये आपके सेकंड पेपर में है। जब आप थर्ड पेपर में जाते हैं तो थर्ड पेपर में आपको कृषि व्यवस्था, इकोनॉमी के तहत आपको कृषि व्यवस्था दिखाई देती है, वो आपके सिलेबस में है। इसके साथ ही साथ अगर आप डेमोक्रेसी एज ए होल या पॉलिटी को लेकर के चलते हैं तो पॉलिटी में किसान आंदोलन को आप इग्नोर नहीं कर सकते, क्योंकि हमें मौलिक अधिकार के तहत ये अधिकार दिए गए हैं कि आप अपनी राय रख सकते हैं, आप इस तरह के आंदोलन कर सकते हैं। ये बात अलग है कि वो आंदोलन शांतिपूर्ण हो, हिंसा परक न हो और नागरिक के जो जीवन है उनको डिस्टर्ब करने वाला न हो, राइट। तो किसान आंदोलन कर रहे हैं, तो किसान किस बात के लिए आंदोलन कर रहे हैं? कृषि व्यवस्था, उसकी वो मांग कर रहे हैं कि जो तीन कानून बनाए गए हैं उन तीनों कानूनों को रद्द किया जाए। संशोधन की देखिए वो बात नहीं कर रहे हैं, आपको इन बारीकियों को थोड़ा सा पकड़ना पड़ेगा। वो संशोधन की बात नहीं कर रहे हैं, वो कह रहे हैं कि इन्हें रद्द किया जाए। सरकार उनसे बातचीत कर रही है, सरकार कह रही कि रद्द नहीं किया जा सकता, हम इसमें संशोधन करने के लिए और जो भी बातचीत है उसके आधार पर रास्ता निकालने को तैयार है। बातचीत हो भी रही है लेकिन रास्ता नहीं निकल रहा है। फिर जनहित याचिका के तहत यह मामला सुप्रीम कोर्ट में पहुँचता है। कल सुप्रीम कोर्ट ने इस पर रोक लगा दी, स्थगित नहीं किया, कानून को उस तरह से नहीं रोका, कुछ समय के लिए कि ठीक है अभी हम देखते हैं। अब आप देखिए कि सुप्रीम कोर्ट को जो अधिकार है किसी भी संसद के द्वारा पारित कानून को रोकने का, तो वो है कि ये अनकॉन्स्टिट्यूशनल तरीके से तो पारित नहीं हुआ है कहीं, असंवैधानिक तरीके से तो ऐसा नहीं है कि इसे थोप दिया गया है, तो इसे तो बाकायदे संसद ने पारित किया है, राइट।
तो फिर वो उसको एक्सेप्ट कर क्यों रही है याचिका को? तो वो जनहित याचिका है, उसमें अवैधानिकता की कोई बात नहीं कर की गई है। इसमें है कि जनता के हित, जनता के हित में किसानों के हित है और दूसरा वहाँ जो आंदोलन हो रहा है उसके हित है, तो वो जनहित याचिका है। तो सुप्रीम कोर्ट ने उसे स्वीकार किया और अभी थोड़े समय के लिए उसने रोक दिया है। और अब रास्ता निकाला गया है कि एक समिति बनाई जाए और वह समिति इस पर विचार करके और कोर्ट को बताए कि भाई ये जो कानून बने हैं ये क्या है, कैसे हैं, क्या किया जाना चाहिए। अब आप देखिए कि वो संसद द्वारा पारित कानून को न्यायपालिका किस तरीके से ले रही है, यहाँ आपको देखना होगा। इसको लेकर के बाकायदे एडिटोरियल कमेंट किए जा रहे हैं और कुछ समय तक कमेंट किए जाते रहेंगे। और मुझे लगता है कि ये जो घटना हुई है, ये घटना एक प्रकार से न्यायपालिका और राजनीति के इतिहास में हमेशा हमेशा के लिए उदाहरण के तौर पर दर्ज होगी। यह एक प्रकार का केस स्टडी भी बन सकता है। अब वो जो समिति जो बनाई गई है, उस समिति में जो चार सदस्य रखे गए हैं, आप देखिए कि आपको अखबारों में यही पढ़ने को मिल रहा होगा कि ये जो चारों के चारों सदस्य हैं, ये तो शुरू से ही इन कानूनों के पक्ष में रहे हैं और उसके बाकायदे प्रमाण हैं। तो अब यहाँ जो एक और भी जो सच पूछे तो चिंतित करने वाली जो प्रवृत्ति दिखाई दे रही है वो ये है कि अब ये जो न्यायपालिका है ये कहीं ना कहीं संदेह के घेरे में आती दिखाई दे रही है कि भाई जब आप समिति बना रहे हैं तो समिति में जब तक आप अलग-अलग विचारों के लोगों को नहीं रखेंगे तब तक उस समिति की विश्वसनीयता क्या होगी। लोग अखबारों में जो लिखा जा रहा है वो यही कि भाई आप जो किसान आंदोलनकारी किसान हैं उनसे पूछते कि आप अपने मेंबर्स दीजिए, आप अपने प्रतिनिधि समिति में दीजिए ताकि उनकी बात भी रखी जा सके। तो एक प्रकार से ये जो समिति है ये जो भी न्यायालय को अपने निर्णय देगी, सिफारिश कहनी चाहिए, निर्णय तो नहीं कहना चाहिए, सिफारिश जो भी अपना सिफारिश करेगी वो फिर से अविश्वास वाला हो जाएगा, संदेह के घेरे में आ जाएगा। तो फिर समस्या का हल कैसे निकलेगा? तो ये सब क्या है, किस तरीके से आप देखिए कि चीजें जटिल होती चली जा रही हैं। तो दोस्तों आपको इस जटिलता से रास्ता निकालना होगा। आप एडमिनिस्ट्रेटर बनने जा रहे हैं। आज मैं आपको एक बहुत ही खूबसूरत एडिटोरियल कमेंट प्रोवाइड कर रहा हूँ जो दैनिक भास्कर का है। देखिए, किसान कह रहे हैं कि इन कानूनों को रद्द किया जाए और मिनिमम सपोर्ट प्राइस को कंपलसरी कर दिया जाए कि इससे कम में खरीदी नहीं हो सकती। उसका रास्ता क्या हो सकता है? ऊपरी तौर पर आप सोचेंगे तो लगेगा कि नहीं, इसका तो कोई रास्ता नहीं हो सकता, बस इतना हमारा खाद्यान्न उत्पादन है, सरकार कैसे इतने खाद्यान्न का खरीदी करेगी? लेकिन इस एडिटोरियल कमेंट में एक बहुत अच्छी बात कही गई है।
दोस्तों, अच्छी बात कौन सी है मैं बताने नहीं जा रहा हूँ। मैं चाहता हूँ कि आप लोग जिज्ञासु बने और खुद ढूंढें। मैं इशारे के तौर पर जो बात कहनी चाहिए थी वो कह चुका हूँ। प्लीज़ आप इस एडिटोरियल कमेंट को पढ़िए और देखिए कि उसमें कौन कौन से पॉइंट्स आपको ऐसे दिखाई दे रहे हैं जिसके आधार पर आप यह सिद्ध कर सकें, यदि क्वेश्चन पूछा गया है तो, कि सरकार मिनिमम सपोर्ट प्राइस को अनिवार्य कर सकती है, इसमें उसे कोई दिक्कत नहीं है। राइट? आप ऐसे पॉइंट्स निकालने की कोशिश कीजिएगा। दोस्तों, मुख्य विषय के बारे में बस इतना ही। न्यूज़पेपर्स के क्लिपिंग्स मैं आप सबको प्रोवाइड कर रहा हूँ। ईमेल लिखने वाले मित्रों को धन्यवाद देता हूँ और इन्हीं में से कुछ दोस्तों के नाम हैं आशुतोष आचार्य, अंकित राज मुंबई से, अमित सिंह, अनीश गुप्ता गिरिडीह झारखंड से, मुकेश पुरेना नया रायपुर छत्तीसगढ़ से और रंजीत कुमार मुरावा उत्तर प्रदेश से। आप सबका बहुत बहुत आभार। और दोस्तों, आज के इस डेली ऑडियो लेक्चर को समाप्त करने से पहले एक छोटी सी सूचना है और वो ये है कि कल मकर संक्रांति पर डेली ऑडियो लेक्चर नहीं दिया जा सकेगा, लेकिन प्रेस क्लिपिंग्स वगैरह आपको एज it is मिलेंगी। परसों आप सबसे फिर मुलाकात होगी और फिर आगे की बातें होंगी। तब तक के लिए मेरी शुभकामनाएँ स्वीकार करें, मेरा अभिवादन भी। नमस्कार।